नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं Angel Tech Analysis. आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है टेक्निकल एनालिसिस की पार्ट थ्री वीडियो में। तो जैसा मैंने पीछे दो वीडियो आप लोग को बना के दी, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न और असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न, तो I hope that you like it, आप लोगों ने इसे पसंद किया। तो अब जो है मैं जो आज आपके लिए लेकर आया हूँ वो है DESCENDING TRIANGLE PATTERN. तो मैं आज DESCENDING TRIANGLE PATTERN के बाद बारे में बात करने जा रहा हूँ। तो देखिए, ये भी एक बहुत अच्छा पैटर्न है जो मार्केट में अक्सर बनता रहता है। ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का पार्ट थ्री है, समझ लीजिए कि ये उसका पार्ट है, क्योंकि ये तीन तरह के ट्रायंगल पैटर्न में जो है मार्केट चलती है, symmetrical triangle pattern, ascending triangle pattern और DESCENDING TRIANGLE PATTERN. तो देखेंगे हम कि DESCENDING TRIANGLE PATTERN किस तरह से वर्क करता है और ये मार्केट में किस समय फॉर्म होता है और हमें इसमें किस टाइम एंट्री लेनी चाहिए, कहां पर हमारा स्टॉप लॉस रखना चाहिए और कहां पर हमारा ये टारगेट होना चाहिए। तो चलिए आइए जो है शुरू करते हैं DESCENDING TRIANGLE PATTERN. तो इसमें देखिए क्या होता है, इसमें एक ही सपोर्ट होती है। इस सपोर्ट पे कोई पर्टिकुलर स्टॉक जो है multiple times, means one time two time, मतलब मल्टीपल टाइम्स जो है इस सपोर्ट से बाउंस बैक करता है। प्लस ये जो है लोअर हाई की फॉर्मेशन में जो है ये फॉर्म होता है। तो जैसा ये आप देख सकते हैं, जो ये फर्स्ट हाई जो है उसके बाद ये lower low lower high lower low lower high lower low lower high, तो ये लोअर हाई के फॉर्मेशन में ये जो है फॉर्म होता है कंटिन्यू। तो यहाँ से पकड़ के हम जो है ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए बहुत सिंपल पैटर्न है, इसमें कोई जो है रॉकेट साइंस नहीं है। इसमें आपको क्या करना है, जहां से प्राइस जो है बार बार बाउंस बैक कर रहा है वहां पर आपने जो एक सपोर्ट ड्रॉ करनी है। सेकंड जो है आपने जो है लोअर हाई को पकड़ के आपने दो लोअर हाई को ट्रेंड लाइन वहां पर ड्रॉ करनी है और उसी ट्रेंड लाइन को पकड़ के एक्सटेंड कर देनी है। तो आपका जो है ये पैटर्न जो है फॉर्म हो जाता है। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक दूसरा एग्जाम्पल देके दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए प्राइस जो है एक पर्टिकुलर, मान लीजिए ये जो सपोर्ट है इसको हम हंड्रेड रुपीज मान लेते हैं, तो इस हंड्रेड रुपीज पर जाता है और इस प्राइस को हम जो है मान लेते हैं वन हंड्रेड टेन रुपीज। तो ये देखिए हंड्रेड रुपीज चार्ज जाता है वन हंड्रेड टेन, फिर हंड्रेड पर फिर इसको मान लेते हैं वन जीरो फाइव। तो हमको जो क्या करना है, हमको जो जिस सपोर्ट से पर्टिकुलर स्टॉक जो है बार बार बाउंस बैक कर रहा है वो सपोर्ट हमको ड्रॉ कर लेनी है। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये एक लोअर हाई, ये देखिए ये फर्स्ट लोअर हाई बना, ये सेकंड लोअर हाई बना और ये जो है थर्ड लोअर हाई बना। ये देखिए lower low lower high lower low lower high lower low lower high. तो इस तरह से हमको पकड़ के जो है दो लोअर हाई हमको ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ करनी है और उसको पकड़ के हमने एक्सटेंड कर देना है। और एंट्री देखिए हमारी कहाँ पर होती है, एंट्री हमारी यहाँ पर ब्रेकआउट पर होती है। स्टॉप लॉस इसका जो है स्विंग हाई जो होता है यहाँ पर स्टॉप लॉस होता है। और यहाँ जहाँ से पैटर्न ये बनना स्टार्ट हुआ था, ये जो पैटर्न यहाँ से बनना स्टार्ट हुआ था और ये जहाँ से हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी स्टार्ट करी थी, तो ये हमारा टारगेट होता है। तो चलिए आइए इसको जो है हम चार्ट पैटर्न में देखते हैं। उससे पहले मैं आपको जो है यहाँ पर एक ड्रॉ करके आपको बता देता हूँ कि मतलब किस तरह से ये पैटर्न जो है मार्केट में काम करता है। तो देखिए मान लीजिए एक पर्टिकुलर कोई स्टॉक है और पर्टिकुलर स्टॉक हमने यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ से स्टार्ट होने के बाद मान लीजिए इसका हाई ये लगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो है ये कहाँ तक, ये नेक्स्ट हमारा जो है इस सपोर्ट तक जो है ये समझ लीजिए रिट्रेसमेंट हुई इसकी, ठीक है। नेक्स्ट इसी पर्टिकुलर स्टॉक, इसी पर्टिकुलर ये जो जगह है, ये जो प्राइस है, यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ ये गया, ठीक है। और यहाँ पर इसने एक लोअर हाई बनाया। लोअर हाई बनाने के बाद फिर जो है कंटिन्यू ये जो है ये कहाँ तक आया, जहां से मतलब लास्ट टाइम ये बाउंस बैक हुआ था, ये वहां तक फिर आके जो है यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया। और उसके बाद प्राइस ने जो है इसी सपोर्ट से फिर जो है नेक्स्ट टाइम फिर जो है एक यहाँ पर आप लोअर हाई जो है ये ये देखिए लोअर हाई बनाता है। लोअर हाई बनाने के बाद फिर जो है पर्टिकुलर स्टॉक जो है फिर एक सपोर्ट पर, जिस सपोर्ट से बाउंस बैक हुआ था फिर उस सपोर्ट तक आता है। उसके बाद मतलब ये जो फॉर्मेशन जो है ये कंटिन्यू चलती रहती है, ठीक है। तो इसको हम इस तरह से हम देख सकते हैं कि ये देखिए ये कंटिन्यू एक लोअर हाई बना रहा है और इसी सपोर्ट पर बार बार जो है आकर ट्रेड कर रहा है। तो ये देखिए ये जो फर्स्ट हाई था और ये सेकंड हाई है, ये थर्ड हाई है और ये फोर्थ हाई है। तो ये जो हाई है ये प्रीवियस हाई से ये नीचे है, मीन्स ये हाई जो है इस हाई से ज्यादा है, ये हाई इस हाई से ज्यादा है और ये हाई इस हाई से ज्यादा है। मीन्स यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लोअर हाई, ठीक है, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. तो हमने देखिए क्या करना है, बहुत सिंपल पैटर्न है ये। हमने यहाँ पर एक इस तरह से सपोर्ट ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। इस तरह से हमने ये पकड़ के एक सिंपल सपोर्ट सपोर्ट ड्रॉ कर लेनी है और ऊपर से जो है हमने इस तरह से ये एक इसको इस तरह से हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है हमारा जो है बन गया डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न, ठीक है। तो ये हमारा डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न जैसा कि आप देख सकते हैं। अब देखिए मैं यहाँ पर आपको एक बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूं कि यहाँ पर हमको ट्रेड कब लेना है, यहाँ पर हमने स्टॉप लॉस क्या रखना है और हमारा यहाँ पर टारगेट क्या होना चाहिए। तो देखिए आप यहाँ पर इसके ब्रेकआउट पर ट्रेड ले सकते हैं, यहाँ पर जहाँ पर ब्रेकआउट कर रहा है यहाँ ट्रेड ले सकते हैं, ब्रेकआउट करके यहाँ तक आया आप यहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं। अदरवाइज जब ये पर्टिकुलर स्टॉक जो है इसको रीटेस्ट करने के लिए जाएगा और रीटेस्ट करने के बाद यहाँ पर कोई बेरिश कैंडल बनाता है या फिर कोई कंफर्मेशन देता है तो यहाँ पर आप ट्रेड ले सकते हैं। और आपको ये जो है टारगेट जो है मैं बता देता हूँ कितना होगा। टारगेट देखिए ये पर्टिकुलर ये जो जगह है इस पर मान लीजिए इसका प्राइस है, आप यहाँ पे देख लीजिए थर्टी फोर रुपीज है और जो इसका हाई लगा है इसका फोर्टी सेवन रुपीज है, तो ये थर्टीन रुपीज का ये गैप हो गया इस सपोर्ट में और इस हाई में। जो हमने यहाँ से जो लोअर हाई बनना स्टार्ट हुआ है इस जो है थर्टीन रुपीज का गैप है, तो हमारा जो टारगेट होगा वो टारगेट हमारा थर्टीन रुपीज का ही होगा। और चलिए आइए अब जो हम एंट्री की बात कर लेते हैं। एंट्री देखिए आप यहाँ पर भी ले सकते हैं और सेकंड जब ये रीटेस्ट होने के लिए आता है और यहाँ पर आपको कोई कंफर्मेशन मिलती है आप फिर भी एंट्री ले सकते हैं। सेकंड आपके देखिए एंट्री आप यहाँ भी ले सकते हैं, जो इसने यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद ये रीटेस्ट होने गया, तो आप यहाँ पर भी एंट्री ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। और सेकंड देखिए आप स्टॉप लॉस की बात करते हैं कि स्टॉप लॉस यहाँ पर कहाँ पर हमने रखना है। तो स्टॉप लॉस देखिए यहाँ पर जो कैंडल ब्रेक करेगी आप यहाँ पर या कोई आपको स्विंग हाई मिले तो यहाँ पर आप कोई स्टॉप लॉस रख सकते हैं, बट अगर जो है आप आप सेफली जाना चाहते हैं तो आपका स्टॉप लॉस जो है यहाँ पर होगा। तो ये आपका स्टॉप लॉस हो गया और ये आपका स्टॉप लॉस हो गया। जो यहाँ पर स्विंग हाई बना हुआ है या फिर जिस कैंडल, अगर किसी कैंडल की साइज बड़ी है, बड़ा साइज है और जो है मतलब वो काफी वॉल्यूम के साथ उसने ब्रेकआउट दिया है, तो आप वहां पर जो है उसके ऊपर स्टॉप लॉस रख सकते हैं अगर आप छोटा रिस्क लेना चाहते हैं। अदरवाइज आपको स्टॉप लॉस यहां पर रखना चाहिए, ठीक है। एंट्री आप देखिए या तो यहां पर भी ले सकते हैं या तो इसका लो जब ब्रेक होता है तो यहां पर आप एंट्री ले सकते हैं। टारगेट आपका ये होगा, ये जितना भी गैप होगा, ठीक है ना, तो ये आपका टारगेट होगा। तो देखिए बिल्कुल सिंपल पैटर्न है जिसको हम DESCENDING TRIANGLE PATTERN बोलते हैं। आपने इस चीज का जरूर ध्यान देखना है, रखना है। ये जो मतलब lower low lower high lower low lower high, तो आपने ये लोअर हाई को पकड़ते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है और जहां से स्टॉक जो है बार बार बाउंस बाउंस बैक कर रहा है आपने वहां पे सपोर्ट ड्रॉ कर लेनी है। देखिए बिल्कुल सिंपल पैटर्न है। मैं आपको जो है अब चार्ट में ले चलता हूं और चार्ट में दिखाता हूं कि किस तरह से हमने इसको ड्रॉ करना होता है। तो पहले देखिए मैं इसको डिलीट कर देता हूं, डिलीट करके फिर जो है मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा, तो इससे क्या है पिक्चर अच्छे से क्लियर होगी, आपको जो है चीजें अच्छे से समझ में आएंगी। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, यहाँ पर प्राइस जो है ये देखिए सेम लेवल पर आकर यहाँ पर बाउंस बैक हो गया। ये जो लेवल था ये इक्यावन रुपीस का लेवल था और ये भी ये देखिए इक्यावन, फिफ्टी और इक्यावन के बीच में आकर यहाँ से बाउंस बैक हो गया। नेक्स्ट टाइम फिर जो है ये देखिए हमने इसको पकड़ के सपोर्ट को जो है ड्रॉ कर लिया और यहाँ पर देखिए अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हमने एक हाई पकड़ा, दूसरा हमने लोअर हाई पकड़ा और तीसरा हमने लोअर हाई पकड़ा। तो ये तीन जो है लोअर हाई जो हमने मिलाया तो यहाँ पर हमारे पास एक DESCENDING TRIANGLE PATTERN हमारे सामने आ गया। देखिए बिल्कुल सिंपल पैटर्न है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और यहाँ पर देखिए हमारा टारगेट क्या होगा, आप यहाँ पर ये देखिए इसका प्राइस जो है इक्यावन रुपीज है और यहाँ पर जो आप प्राइस देख सकते हैं ये सेवेंटी थ्री रुपीज है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ट्वेंटी टू रुपीज का जो है मतलब टोटल ये गैप है, ये जो ट्रेंड लाइन और इस सपोर्ट के बीच में इक्कीस और बाईस रुपीस का गैप है। तो यहाँ पर हम देखते हैं इक्यावन रुपीस से हमारा टारगेट अचीव हुआ कि नहीं। इक्यावन से ये जो है इसका जो लो नीचे लगा हुआ है तो थर्टी और ट्वेंटी नाइन रुपीस के बीच में, तो इक्कीस रुपीस देखिए फिर बिल्कुल आसानी से जो है ये अचीव हुआ है। हमारा देखिए टारगेट जो है मतलब इतना ही टारगेट होना चाहिए। स्टॉप लॉस मैंने आपको बताया, देखिए अगर आप यहाँ पर अगर आप स्टॉप लॉस देख रहे हैं कि कहाँ पर स्टॉप लॉस रखें, तो जैसा मैंने आपको बताया या तो आप यहाँ पर स्विंग हाई पर रख सकते हैं, ये देखिए ये जो यहाँ पर स्विंग हाई बना हुआ है, या तो आप यहाँ पर स्विंग हाई पर अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं, या तो आपका स्टॉप लॉस जो है ये होगा जो इसका जो है लोअर हाई बना हुआ है, ये देखिए यहाँ पर आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं और सेफली खेल सकते हैं। चलिए आइए हम जो है मतलब एक पैटर्न एक चार्ट में और देख लेते हैं, ठीक है, किस तरह से ये जो फॉर्म होते हैं। तो मैं आपको थोड़ा पीछे यहाँ पर लेके चलूंगा, ये देखिए, तो ये देखिए ये मैंने एक और ड्रॉ करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ, ये देखिए आपको मैंने वैसे बता ही दिया है कि जो सपोर्ट है जहाँ से प्राइस बार बार बाउंस बैक कर रहा है, ठीक है ना, उसको आपने क्या करना है, मान लीजिए ये सपोर्ट है और यहाँ पर आकर प्राइस फिर यहाँ पर बाउंस बैक किया, फिर यहाँ पर प्राइस बाउंस बैक किया, आपने इसको एक्सटेंड कर लेना है अपनी सपोर्ट लाइन को, ठीक है ना। और यहाँ पर आपने जो है लोअर हाई को पकड़ते हुए जो है ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और फाइनली यहाँ पर देखिए किस तरह से ब्रेकआउट हुआ, जैसा कि मैंने आपको बताया क्या, ये देखिए यहाँ पर जो है ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट होने के बाद रीटेस्ट होने के लिए गया, रीटेस्ट होने के बाद आप चाहे यहाँ पर एंट्री ले सकते थे, ये देखिए मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, आप चाहे यहाँ पर इसकी एंट्री ले सकते थे, ठीक है ना, या फिर यहाँ पर जैसा कि ये देखिए, जैसा ये देखिए आप जो ये जो कैंडल देख रहे हैं, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए एक बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न बना, ठीक है, ये जो कैटन कैंडल देख रहे हैं आप, यहाँ पर बियरिश एंगल्फिंग कैंडल बनी, तो यहाँ पर हमको कंफर्मेशन मिल गई, तो यहाँ से हम जो है ट्रेड ले सकते थे और हमारा टारगेट जो है ये टारगेट होगा। तो ये टारगेट क्या है, ये देखिए one forty one rupees, one forty rupees आप ऊपर मान लीजिए और नाइन्टी फाइव आप नीचे मान लीजिए, तो नियर अबाउट फोर्टी फाइव रुपीज़ का हमारा जो है टारगेट यहाँ पर निकल कर आया। तो देखिए यहाँ पर अब नाइन्टी और यहाँ पर बहुत आराम से देखिए यहाँ पर भी टारगेट जो है अचीव हो गया है। तो चलिए मैं आपको एक पैटर्न और कोई दिखा देता हूँ एक चार्ट में, और आपको मैं जो है दिखा देता हूँ। तो मैं अब ये भेल का मैंने चार्ट खोल लिया है, यहाँ पर देखिए, ये देखिए यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर ये देखिए जैसा कि यहाँ पर देखिए हमको सपोर्ट मिला, हमको यहाँ पर दूसरा सपोर्ट मिला, तीसरा सपोर्ट मिला। तो हमने क्या करना है, हमने सिर्फ अपने सपोर्ट को जो है एक्सटेंड कर लेना है, ठीक है ना। और उसके बाद ये जो हमारे लोअर हाई बन रहे हैं, ये फर्स्ट लो, ये पहला हाई हमने पकड़ा, पहला हाई पकड़ा, पहला हाई के बाद हमने ये जो दूसरा लोअर हाई बना इसको हमने इस तरह से जो है ये देखिए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी। अब हमने क्या करना है, ये सपोर्ट तो हमने ड्रॉ करके रखी हुई है। अब नेक्स्ट जब हमको यहाँ पर इस तरह की ये मूवमेंट दिखती है तो हमने ये जो है इस तरह से ड्रॉ कर देना है। अब ये देखिए हमने लोअर हाई यहाँ पर एक लोअर हाई मिला है, यहाँ पर एक लोअर हाई मिला है, यहाँ पर एक लोअर हाई मिला है और हमारा ये DESCENDING TRIANGLE PATTERN तैयार हो गया। अब आइए देखते हैं यहाँ पर कि हमारा जो है टारगेट अचीव हुआ कि नहीं हुआ। तो देखिए टारगेट जैसा मैंने आपको बताया कि जहाँ से हमने ट्रेंड लाइन स्टार्ट करनी है और हमारा सपोर्ट, इसका जो गैप होगा यही हमारा टारगेट होगा। तो ये देखिए यहाँ पर जो है फोर्टी वन रुपीज़ है, फोर्टी टू रुपीज़ है और यहाँ पर जो है देखिए सिक्सटी, तो आप twenty rupees twenty two rupees का यहाँ पर जो है मतलब हमारा टारगेट होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमारा टारगेट जो है फोर्टी वन रुपीज़ और यहाँ पर देखिए बड़े आराम से हो गया, यहाँ पर एटीन रुपीज़ है, ठीक है ना, बड़े आराम से यहाँ पर टारगेट अचीव हुआ। अब देखिए मैं यहाँ पर आपको एक बार फिर बता देता हूँ कि एंट्री और स्टॉप लॉस फिर बता देता हूँ। टारगेट तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया किस तरह से रखना है। अब देखिए मैं चार्ट को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, फिर जो है आपको बताता हूँ और मतलब अच्छे से आपको फिर समझ में आएगा। अब यहाँ पर देखिए ये कैंडल देखिए, ये कैंडल कितनी बड़ी है, ठीक है ना। अगर यहाँ पर आप जो है वॉल्यूम साथ में ऐड कर लेते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम ने कोई खास सपोर्ट नहीं किया, बट अगर आप चाहें तो इस कैंडल के नीचे आप जो है एंट्री ले सकते हैं। देखिए एक मिनट, मैं यहाँ से जो है, चलिए ठीक है, तो ये देखिए आप यहाँ पर एक ड्रॉ कर लीजिए। ये देखिए जो जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है, मान लीजिए इस रेड कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है, इस रेड कैंडल के ऊपर भी आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते थे। अदरवाइज आप जो है स्विंग हाई के ऊपर स्टॉप लॉस रखेंगे तो वो सेफ होगा। बट अगर आप नहीं इतना स्टॉप लॉस लेना चाहते हैं तो जिस कैंडल ने ब्रेक किया है आप इस कैंडल के ऊपर अपना स्टॉप लॉस रख दीजिए, ठीक है। ये आपका स्टॉप लॉस हो गया, ये आपकी एंट्री होगी और टारगेट ये जो गैप बना था सपोर्ट और ट्रेंड लाइन के बीच में जो गैप होगा वही आपका टारगेट होगा। तो आपने देखा कि मतलब कितना सिंपल है मतलब DESCENDING TRIANGLE PATTERN को ड्रॉ करना, इसमें एंट्री लेना, इसमें स्टॉप लॉस रखना और इसका टारगेट बुक करना। तो देखिए कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है, बहुत सिंपल पैटर्न है। और देखिए मैं आपको एक चीज़ और यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि ये जो DESCENDING TRIANGLE PATTERN है ये नाइन्टी परसेंट जो है मतलब आपको कहाँ पर देखना चाहिए, डाउन ट्रेंड में। अगर कहीं पर कंटिन्यू डाउन ट्रेंड चल रहा है, डाउन ट्रेंड चलने के बाद अगर आपको DESCENDING TRIANGLE PATTERN बनता है तो मतलब that is the most probability, मतलब कि वो जो है डाउन साइड नीचे साइड ही ब्रेक करेगा। नाइन्टी परसेंट चांस ऐसा ही होता है कि वो मतलब नीचे के साइड में ही ब्रेक करता है, बट टेन परसेंट चांस ऐसा भी देखा गया है कि वो कई बार ऊपर की तरफ भी ब्रेक कर देता है। तो चलिए आइए हम ये देख लेते हैं कि अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेक करता है, ठीक है ना, तो हम जो है इसमें किस तरह से हमारी एंट्री होगी। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए ये आपका एक लोअर हाई और ये देखिए sorry lower high lower low lower high बन रहा है और इसने ऊपर की तरफ इस तरह से ब्रेकआउट कर दिया, ठीक है ना। इसने ये जो ब्रेकआउट है ये ऊपर की तरफ दे दिया। तो अब आप स्टॉप लॉस अपना कहाँ पर रखेंगे, अपना टारगेट क्या रखेंगे, आप एंट्री कहाँ पर लेंगे, ठीक है। तो अब ये बात निकल कर आती है। तो देखिए इसमें बिल्कुल सिंपल है, जो ये सपोर्ट है इस सपोर्ट के नीचे आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं, ठीक है ना। देखिए ये तो अभी नीचे की तरफ ब्रेक हुआ है, अभी हम बात कर रहे हैं कि अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे देता है। देखिए नब्बे परसेंट केस में जो है मतलब डाउन ट्रेंड में अगर DESCENDING TRIANGLE PATTERN बनते हैं तो वो नीचे की तरफ ही ब्रेकआउट देते हैं, बट टेन परसेंट चांसेस ऐसा भी हो सकता है कि ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है, स्टॉक में मोमेंटम आ जाए, वॉल्यूम आ जाए, कोई न्यूज आ जाए मार्केट में, ठीक है ना, तो ये ऊपर की तरफ भी ब्रेकआउट दे सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि नीचे की तरफ ही देगा। तो उस सिचुएशन में हमने जो है अपना ये जो सपोर्ट हमने जो ड्रॉ करके रखा हुआ है, जो इसका लोएस्ट पॉइंट है, हमने वहां से एक या दो रुपए नीचे वहां पर अपना स्टॉप लॉस रख देना है, ठीक है ना। और जो है एंट्री जो है इसके ब्रेकआउट पर एक कैंडल जो है हमने इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज होने का वेट करना है। मीन्स मेरे कहने का मतलब है कि आप एक कैंडल अगर यहाँ पर रुकते हैं, ये देखिए जैसे मैं आपको बताता हूँ कि मान लीजिए ये कैंडल है, ठीक है, ये कैंडल है, ठीक है। अब ये कैंडल जो है मतलब इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज हो चुकी है, मतलब इसने जो कैंडल का जो हाई है, जो क्लोजिंग है, वो क्लोजिंग जो है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है। तो आपको जो है मतलब इस क्लोजिंग के ऊपर ही आपने जो है अपनी एंट्री रखनी है। अब आपकी एंट्री जो है मान लीजिए ये प्राइस है forty nine rupees, forty nine point seven five rupees, तो यहाँ पर जो है आपकी एंट्री होनी चाहिए फिफ्टी रुपीज पर। तो फिफ्टी रुपीज पर आपकी एंट्री यहाँ पर हो गई। आपका जो है स्टॉप लॉस जो है आपका स्टॉप लॉस इस सपोर्ट के नीचे हो गया, जो हमने सपोर्ट ड्रॉ किया हुआ था। यहाँ से एक या दो रुपये आप नीचे एंट्री रख सकते हैं। और टारगेट देखिए मैंने आपको जो बताया था आप सेम टारगेट रख सकते हैं। देखिए जैसा यहाँ पर फोर्टी टू रुपीज है और यहाँ पर जो है सिक्सटी रुपीज है, तो मतलब एटीन रुपीज का टारगेट जो है आप यहाँ पर रख सकते हैं। टारगेट हमने यहाँ से रखना है जहाँ से ब्रेकआउट हुआ है वहां से, ये नहीं कि जहाँ से हमने एंट्री ली है। मान लीजिए हमारा ये ब्रेकआउट मान लीजिए ये हुआ फोर्टी फाइव रुपीज पर और एंट्री हमने ली है फिफ्टी रुपीज पर, तो फाइव रुपीज तो हमने आ, आ, मतलब ऑलरेडी मतलब हमने लेट एंट्री ली हुई है because confirmation, due to confirmation, क्योंकि हमको कंफर्मेशन की वेट करनी थी। तो अभी रह गया थर्टीन रुपीज, तो थर्टीन रुपीज तक जो है मतलब हम अपना टारगेट रख, रख सकते हैं। सेकंड जो है ये जो हाई लगा हुआ है हम यहाँ पर भी अपना जो है ये देखिए ये जो हाई लगा हुआ है, ये हाई देख लेते कितना है, हाँ ठीक है, near about ten to twelve rupees के नियर अबाउट आ रहा है। या फिर हम इस हाई पर अपना जो है फर्स्ट टारगेट यहाँ पर बुक कर सकते हैं। तो चलिए मैं जो है उम्मीद करता हूं कि आपको जो है मतलब ये DESCENDING TRIANGLE PATTERN के बारे में जो है अच्छी तरह पता लग गया होगा। अगर नहीं पता लगा, कोई अगर आपके मन में डाउट है तो आप जो है मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर मेरी मेल आईडी पर जो है मतलब आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको चीज़ें बताऊंगा। एक बार मैं आपको दोबारा जो है बता देता हूँ। नीचे से जो है जहां से प्राइस बार बार बाउंस बैक कर रहा है वहां पर हमको सपोर्ट ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है ना। और यहाँ पर जो है आप जो लोअर हाई जो बन रहे हैं, ये लोअर लो, ये lower high, lower low, lower high, इन लोअर हाई को पकड़ के जो है हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेनी है। जिस तरफ ब्रेकआउट होता है हमने उस तरफ निकल लेना है। बट जो है मतलब डाउन ट्रेंड में हम अगर इसको देखें तो बहुत अच्छा रहेगा। देखिए असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न को आप हमेशा अप ट्रेंड में ट्रेड करिए और डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न को आप जो है हमेशा डाउन ट्रेंड में ट्रेड करिए, तो ये बहुत अच्छा रहेगा। बाकी आ, मैं अपने दोस्तों को कहना चाहता हूं कि अगर आप टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल है। टेलीग्राम चैनल में मैं जो है इस तरह के चार्ट पोस्ट करता रहता हूं और जो भी मार्केट में जो भी एक्टिविटी होती है उसके बारे में पोस्ट करता रहता हूं। कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न हो गया, ये चार्ट पैटर्न हो गई, ये सब जो है मतलब आ, मैं अपने टेलीग्राम चैनल में पोस्ट करता हूं। अगर आप चाहें तो वहां पर जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वो चैनल जो है आपके लिए मतलब काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है अगर आप जो है मतलब सीरियसली सीखना चाहते हैं। चलिए ठीक है, thank you. और भी एक बात और कहना चाहूँगा, जो भी दोस्त नए देख रहे हैं अगर उन्होंने हमारा टेलीग्राम यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा। Thank you, stay home, stay safe.